हेलो दोस्तों, कैसे हो? तो दोस्तों आज के इस नए वीडियो में आप सबका स्वागत करता हूँ। तो दोस्तों आज के इस नए वीडियो में लोग बात करने वाले the hundred women's के फिफ्थ मैच के बारे में, जो कि होने वाला है Northern Super Chargers versus London Spirit इन दोनों टीमों के बीच में। दोस्तों ये मैच दोपहर को साढ़े तीन बजे स्टार्ट होगा। वेन्यू होने वाला है हेडिंगली लीड्स। तो दोस्तों इस वेन्यू का वुमेंस का ये फर्स्ट मैच रहेगा हंड्रेड का इस साल का, ठीक है। दोनों टीम्स का एक एक मैच ऑलरेडी हो चुका है, दोनों अपने फर्स्ट मैच को हार के आ रहे हैं, तो ऑब्वियसली दोनों टीम्स के लिए मैच इंपॉर्टेंट रहेगा और ऑब्वियसली किसी ना किसी टीम को यहाँ पे पॉइंट्स तो ज़रूर मिल जाएंगे। आगे बढ़ने से पहले आपको करना कि आपको Telegram Channel से ज्वाइन होना है। बहुत सारे मैचेस चल रहे हैं, सारे मैचेस के Teams आपको Telegram Channel पे मिलते हैं, सारे अपडेट्स आपको Telegram Channel पे मिल जाते हैं, तो ज़रूर ज्वाइन हो जाओ। Telegram Channel की लिंक आपको कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट में या फिर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगी। तो दोस्तों बात करते हैं पिच रिपोर्ट के बारे में, ठीक है। तो यहाँ पे लास्ट ईयर चार हुए थे वुमेंस के मैचेस, ठीक है। ये Northern Super Charger Northern Super Chargers का ये होम वेन्यू है हेडिंगली लीड्स, ठीक है। तो फर्स्ट मैच में देखोगे तो वेल्श फायर ने 130 बनाए थे, जो नॉर्थन सुपर चार्जर्स ने चेस कर लिया था, ठीक है। सात विकेट यहाँ पे स्पिनर्स को थी, ओके। उसके बाद अगर देखोगे तो नॉर्थन सुपर चार्जर्स ने 109 ही रन बनाए थे और ओवल इनविंसिबल 105 ही बना पाई थी, चेस नहीं कर पाई थी। फिर नॉर्थन सुपर चार्जर्स ने 126 बनाए थे, जिसे चेस कर लिया था मैनचेस्टर ओरिजिनल्स ने। और फिर लास्ट मैच में बर्मिंघम फिनिक्स ने 147 बनाए थे यहाँ पे और नॉर्थन सुपर चार्जर्स 133 ही बना पाई थी। चार में से दो मैचेस नॉर्थन सुपर चार्जर्स ने जीते थे और दो मैचेस नॉर्थन सुपर चार्जर्स यहाँ पे हार गई थी। मैक्सिमम विकेट्स अगर देखोगे तो ऑब्वियसली स्पिनर्स को मिले थे, तो ये भी थोड़ा नोट करके चलोगे। और स्कोर की बात करें तो आपको कहीं ना कहीं डिसेंट स्कोर बनता हुआ दिख गया था और यही कुछ आपको फिर से यहाँ पे देखने को मिलना चाहिए। दोस्तों बात करते हैं नॉर्थन सुपर चार्जर्स की, तो कुछ इस तरीके से इनकी प्लेइंग इलेवन रही थी पिछले मैच में। बेंच पे अगर आप देखोगे तो ये कुछ प्लेयर्स थे और मुझे लगता है यही बेंच पे आपको दिख जाएंगे और मुझे नहीं लगता कि प्लेइंग इलेवन में कुछ भी चेंज करेंगे। बैटिंग ऑर्डर की बात करें तो बेस ही तो वन डाउन आई थी, बट टू डाउन ना ओली आर्मिटेक आई थी और उसके बाद लॉरा वॉलवार्ट आई थी, तो ये थोड़ा सा ऊपर नीचे हुआ था और Laura Wolvaardt most likely number चार पे ही आनी चाहिए, ओके। चलो बात करते हुआ क्या पिछले मैच में, तो एलिसा हेली ने स्टार्ट अच्छा किया था बट फिर उसके बाद आउट हो गई थी, पंद्रह रन बनाए थे सात बॉल में। जीमा रॉड्रिगस अगेन बहुत अच्छा स्टार्ट किया, हंड्रेड का फिफ्टी वन रन बनाए थे थर्टी टू बॉल में। बेसित ने सिर्फ छः रन बनाए थे। लॉरा वॉलवार्ट ने बहुत अच्छी बैटिंग करी, थर्टी नाइन बॉल में फोर्टी नाइन बनाए थे। ओली आर्मिटेक ने सिर्फ एक रन बनाया था, टीम के कैप्टन है, और अलाइस डी रिचर्ड्स ने बारह बनाए थे फोर्टीन बॉल में नीचे आके, ठीक है। उसके बाद बात करें बॉलिंग में तो बेथ लैंगस्टन ने दो ओवर में ट्वेंटी फाइव रन दिए थे। अब यहाँ पे ना दो ओवर मतलब दस बॉल, हंड्रेड में पाँच बॉल का एक ओवर होता है, दो ओवर मतलब दस बॉल, ये समझ लो, ठीक है। सेम फॉर लूसी हाइगम, इन्होंने दो ओवर में सोलह रन दिए थे। जेनिगन ने तीन ओवर डाले थे, नाइनटीन रन देके एक विकेट, बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस इनके पास है और स्लो बॉल्स का मोस्टली यूज करती है। लिंसे स्मिथ की बात करें तो उन्होंने थ्री पॉइंट फोर ओवर में थर्टी फोर रन दिए थे, मतलब थ्री पॉइंट फोर ओवर मतलब कितने हो गए, नाइनटीन बॉल्स, जिसमें थर्टी फोर रन दिए थे, बट ये बहुत अच्छी स्पिनर है। कैटी मैक की बात करें, इनको तीन ओवर में ट्वेंटी वन रन पड़ गए थे और डी रिचर्ड्स को थ्री ओवर में ट्वेंटी एट रन पड़े थे। तो कुछ इस तरीके से था। लास्ट मैच में कुछ ज़्यादा विकेट्स नहीं मिली थी, अगर आप देखोगे तो सिर्फ जेनी गन को विकेट मिली थी और यही रीज़न था कि Northern Super Chargers last match में नहीं जीत पाई थी, ओके। अगर आप इनका ओवरऑल स्टैट्स देखो, हर प्लेयर के रिसेंट फॉर्म देख लो तो आप लोग यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो, ठीक है। I don't think कि इनमें से कोई भी आपको बेंच पे मिल जाएगा, बट फिर भी आप लोग चेकआउट कर सकते हो। ये आपको लास्ट सीजन के स्टैट्स भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे, तो आप ये भी चेकआउट कर सकते हो। ओके, तो जैसे मैंने फर्स्ट मैच के वीडियो में बताया था कि कौन से इंपॉर्टेंट प्लेयर्स है इस टीम के लिए, तो एलिसा हेली, जिमी और रॉड्रिगस और लॉरा वॉलवर्ट, ये जो तीन बैटर्स है बहुत इंपॉर्टेंट पिक्स है। और फिर बॉलिंग सेक्शन की बात करें तो कैटी लेविक, लिंसे स्मिथ, मुझे लगता है ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट पिक्स है। और इवन माफ करना एल एस डी रिचर्ड्स, ये बहुत सॉलिड पिक है बिकॉज ये ऑलराउंडर है। तो ये जो पाँच छः प्लेयर्स है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और थोड़े गेम चेंजर्स में फिर आपके लिए जेनी गन है, अच्छी पेसर है, बहुत सारा एक्सपीरियंस है, थोड़ा बहुत नीचे आके बैटिंग भी कर लेती है। और बेस सीथ का रिसेंट फॉर्म बहुत तगड़ा रहा है, तो आप इनको ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई कर सकते हो। अब दोस्तों बात करेंगे हम लोग लंदन स्पिरिट की, ठीक है। कुछ इस तरीके से इनका स्क्वाड है, ये भी अपना फर्स्ट मैच हार के आए हैं, ठीक है। बट अगर हम लोग देखें बेंच पे तो I don't think कि इनमें से आपको कोई भी खेलता हुआ दिखेगा, यही प्लेइंग इलेवन मोस्ट लाइकली आपको दिखेगी। अब बैटिंग ऑर्डर की बात करें तो टॉप थ्री आपके सॉर्टेड है, बेथ मुनी, ग्रेस स्क्रीवंस और अमेलिया केर, ये तीनों आपको ओपन करते हुए दिखेंगे। बट ना मिडिल ऑर्डर में आपको चेंजेस देखने को मिल सकते हैं। अगर इन टॉप थ्री ने मैक्सिमम अगर बैटिंग कर ली तो फिर आपको डैनियल गिब्सन प्रमोट होती हुई दिख सकती है बड़े शॉट्स के लिए, बिकॉज ये बड़े शॉट्स के लिए जानी जाती है। बट अगर अर्ली विकेट्स जा रही है, दो विकेट अगर अर्ली जाएंगी तो मुझे लगता है नंबर चार पे सोफी लफ आएगी, उसके बाद नौ में डटानी आएगी और फिर डैनियल गिब्सन आएगी फिनिश करने के लिए। तो कुछ इस तरीके से बैटिंग ऑर्डर रह सकती है। पिछले मैच में क्या हुआ था, डैनियल गिब्सन को नंबर चार पे भेज दिया था बड़े शॉट्स लगाने के लिए, ठीक है, ये नोट करके चलोगे। अब हम लोग बात करते हैं हुआ क्या है पिछले मैच में, तो बेथ मुनी ने यार क्या ही बैटिंग करी थी, 97 इन 55 बॉल्स, मतलब नॉट आउट रही थी ऑब्वियसली, अलग लेवल पे। ये वो प्लेयर नहीं जो आपको बड़े शॉट्स मतलब पावर हिटर नहीं है, बहुत बड़े बड़े सिक्सेस लगाती हुई नहीं दिखेगी, और सिक्सेस बहुत रेयरली लगाती है, बट फोर्स में डील करती है और बहुत स्मार्टली खेलती है, गैप्स ढूंढती है और लगता ही नहीं है कि ये रन बना रही है, ठीक है। तो इसी वजह से यार नंबर वन टी ट्वेंटी है बैटर भी है वर्ल्ड क्रिकेट में, तो समझ ही सकते हो, प्लस विकेट कीपर है। ग्रेस क्रिवंस ने जरूर ओपन किया था इस साल, एक ही रन बनाई बना पाए थे अपने बना पाई अपने फर्स्ट मैच में, बट इनका डोमेस्टिक फॉर्म बहुत अच्छा रहा और इसी वजह से ओपनिंग करवाई गई थी, तो ये आपके लिए गेम चेंजर है। अमेलिया केर ने थर्टी सेवन बनाए थे ट्वेंटी सेवन बॉल में, सोफी अपने पाँच बनाए थे दो बॉल में, नौ में डटानी ने तीन बनाए थे और डैनियल गिब्सन पहले ही बॉल पे आउट हो गई थी, ठीक है। अब बॉलिंग में देखोगे तो मेगन स्कट है फ्रॉम ऑस्ट्रेलिया, पूरे चार ओवर डाले थे, ट्वेंटी टू रन दिए थे, इंपॉर्टेंट बॉलर है, विकेट टेकर है। फ्रेड डेविस ने तीन ओवर डाले थे, थर्टी टू रन दिए थे। चार्ली डीन ने थ्री पॉइंट फोर ओवर में थर्टी सिक्स रन दिए थे। टीम की कैप्टन है, बढ़िया ऑफ ब्रेक स्पिनर है, बिल्कुल हल्के में मत लेना। डैनियल गिब्सन को जरूर दो विकेट मिल गई थी, तो एक इंपॉर्टेंट पिक है। वही बात करें अमेलिया केर तो इनको भी एक विकेट मिला था, बट बहुत रन दिए थे, थर्टी सेवन रन दिए थे। तो अच्छी खासी बैटिंग करने के बाद बेथ मुनी कितने रन बनाने के बाद भी टीम नहीं जीत पाई थी, बिकॉज कहीं ना कहीं ओपोनेंट टीम ने टारगेट को चेस कर लिया था, ठीक है।
अब इनके आप यहाँ पे अगर देखोगे तो ओवरऑल स्टैट्स देख लो, रिसेंट फॉर्म देख लो, बिकॉज एक तो मैच हुआ है तो एक मैच से तो जज नहीं कर पाओगे वो प्लेयर कैसा है, कौन सा कैसा खेलता है, बट तो आप इनके रिसेंट फॉर्म देख लो, पिछले पाँच छः मैचेस के परफॉर्मेंस देख लो हर प्लेयर के, तो आपको एक आइडिया आ जाएगा। सोफी लब अच्छा करके आ रही है, ठीक है, डोमेस्टिकली, तो इनका नोट करके चलना। ग्रेस क्रीवन जो ओपन कर रही करी थी पिछले मैच में, इनके स्टैट्स देखो, ये भी डोमेस्टिकली अच्छा करके आ रही है, ठीक है। डैनियल गिब्सन अच्छा करके आई है। तो ये सारे प्लेयर्स के स्टैट्स देखो। चार्ली डीन देखो, जो पिछले मैच में विकेट लेस रही थी, रन भी दिए थे, टीम के कैप्टन है वो, और इनके पिछले पाँच मैचेस देखो हंड्रेड से पहले क्या बॉलिंग करी हुई है, तो ये थोड़ा सा नोट करके चलोगे, ठीक है। तो आप बिल्कुल भी प्लेयर्स को हल्के में मत लो, ये प्लेयर्स अच्छा कर लेते हैं। लास्ट सीजन की भी आप लोग स्टैट्स चेकआउट कर सकते हो, ये भी आपके काम में आ सकते हैं, ओके। अब दोस्तों इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की जैसे बात करें तो बेथ मुनी, अमेलिया केर, ठीक है, ये दो players definitely. Daniel Gibson because पिछले मैच में पूरे चार ओवर बॉलिंग करी थी, और बॉलिंग सेक्शन मुझे लगता है मेगन स्कट और चार्ली डीन, तो ये पांच प्लेयर्स मुझे लगता है कहीं ना कहीं इस टीम के इंपॉर्टेंट पिक्स रहेंगे। इनके अलावा फ्रेया डेविस एक अच्छी पेसर है, एक्सपीरियंस्ड है, और नौमी डटानी ने पिछले मैच में बॉलिंग भी करी थी, तो इनका भी थोड़ा सा नहीं, नौमी डटानी ने नहीं करी थी, माफ़ करना गलत नाम है हो, बट नौमी डटानी एक अच्छी प्लेयर है, थोड़ा नीचे के बड़े शॉट्स लगा सकती है। सोफी लब ये रिसेंट फॉर्म इनका अच्छा है, ग्रैंड लीग ट्राई करो, ठीक है। तो जिन पे मैंने डॉट किया हुआ है आप उनको डिफरेंशियल मान के चल के ग्रैंड लीग ट्राई कर सकते हो, और ये बाकी के प्लेयर जो मैंने इंपॉर्टेंट बताए उनको आप लोग स्मॉल लीग में डेफिनेटली लेने की कोशिश कर सकते हो। दोस्तों बनाते हैं टीम, साथ ही कुछ डिफरेंशियल प्लेयर्स की हम लोग बात करेंगे। विकेट के सेक्शन में आपको मिलती है एलिसा हेली, जिनको हम लोगों ने स्मॉल लीग में प्रेफर कर लिया, बट बेसित आएंगी वन डाउन, ये आपके लिए गेम चेंजर है, ठीक है। इनका थोड़ा सा नोट करके चलोगे, और बाकी आपको एक एयर मिल जाएगी जो बहुत नीचे बैटिंग करेगी। बैटिंग सेक्शन में चलते जहाँ पे मैंने लिया बेथ मुनी को, लॉरा वॉलवर्ट को, जो जिमा रॉड्रिगस को। तो ये जो तीन टॉप ऑर्डर बैटर्स है, तीनों सॉलिड बैटर्स है, तीनों ने पिछले मैच में अच्छा किया था, तीनों को मैंने अपनी टीम में ले लिया। फिर सोफी लब के स्टैट्स में आपको दे चुका हूँ। होली आर्मिट एक अच्छी प्लेयर है, मोनागन पिछले मैच में खेली थी बट कुछ करने का मौका नहीं मिला था, और इन तीनों में से कोई खेलेगा नहीं, बट मुझे लगता है ये तीनों इंपॉर्टेंट है स्मॉल लीग के लिए। ग्रैंड लीग के लिए सोफी लव या फिर होली आर्मिटिक, इनको आप ट्राई कर सकते हो। ऑलराउंडर सेक्शन, अमेलिया केर, इनको मैंने ले लिया, डेविडसन को मैंने प्रेफर कर लिया, तो ये दो प्लेयर्स मेरी टीम में आ गई। फिर आ जाती है जेनी गन, पब्लिक लेके आ रही है बिकॉज देखो एक तो अच्छी बॉलिंग देती है, स्लो बॉल्स का यूज़ करती है, विकेट्स निकालती है वहाँ पे, और ज़रूरत पड़ने पर अच्छी बैटिंग भी कर सकती है, तो इनको आप लोग ले सकते हो डेफिनेटली। फिर नौमी डटानी ट्राई कर सकते हो, ग्रेस क्रीवंस की हम लोगों ने बात ऑलरेडी करी हुई है, ओपन किया था पिछले मैच में, तो ट्राइबल पीक है, हैदर ग्राम खेलेगी तो ऑब्वियसली स्मॉल लीग में हमारी टीम में रहेगी, ग्रैंड लीग में बिल्कुल करोगे। बाकी नांसी अर्बन भी मेरे हिसाब से नहीं खेलेगी। चलते बॉलिंग सेक्शन में, वहाँ पे लिया मैंने मेगन स्कट को, फिर लिया मैंने गिब्सन को, तो ये दो प्लेयर्स मैंने ले लिए। उसका थोड़ा सा नीचे आऊँगा तो मैंने चार्ली डीन को प्रेफर कर लिया, तो ये तीन बॉलर्स मैंने प्रेफर कर लिए लंदन स्पिरिट के। अब देखो लांस स्मिथ है, अच्छी स्पिनर है, पिछले मैच में विकेट लेस रही थी बट ये बहुत अच्छी स्पिनर है, विकेट निकालती है। लूसी आइगम एक ठीक ऑलराउंडर है, ठीक है, उसके ये बैटिंग भी कर लेते हैं एक्चुअली मोस्टली, तो ये थोड़ा देख के चलोगे, बॉलिंग मोस्टली करती है, थोड़ा बहुत बैटिंग कर लेती है, बट आई डोंट थिंक मैं ज़्यादा कुछ रिकमेंड करूँगा, फिर भी ग्रैंड लीग ट्राई कर सकते हो। अब इनके अलावा कैटी लेवी के देखो स्टैट्स मैं आपको दे चुका हूँ, बढ़िया बॉलर है, विकेट टेकर है, लास्ट मैच में कोई विकेट नहीं मिला था, बट ये गेम चेंजर बन सकती है, ठीक है। लैंगस्टन ठीक है, ट्राई कर सकते हो। बाकी फ्रेया डेवियस है, इनके पास एक्सपीरियंस है, विकेट टेकर है, अच्छी बॉलर है। अगर पहले बॉलिंग है तो फिर भी ट्राई करो, सेकंड बॉलिंग है फिर भी ट्राई करो, बट ग्रैंड लीग में मोस्टली लेके चल सकते हो। और कोई मुझे नीचे से खेलता हुआ नहीं दिख रहा है, ठीक है। तो यहाँ तो, तो मैं लांसेस स्मिथ को लेके ही चल रहा हूँ। अब जो फाइनल प्लेयर आ जाता है ना, तो यहाँ तो आपको मिल जाती है कैटी लेविक, या तो आप इनको गेम चेंजर करके मान के चलो लेके चलो, या तो फिर सेफ ऑप्शन आप लोग यहाँ पे जेनी गन को ले लो। तो ये आपके ऊपर है कि आप जेनी गन को लेना चाहते हो या फिर कैटी लेविक को गेम चेंजर कंसिडर करके लेके चलना चाहते हो, बिकॉज अब तक ना स्पिनर्स ने ऐसा कोई बहुत अच्छा नहीं किया है, ठीक है। ज़रूर कल के मैनचेस्टर वाले मैच में एलेना किंग ने बहुत बढ़िया बॉलिंग करी थी, बट अब तक थोड़ा सा कहीं ना कहीं स्पिनर्स को थोड़ा सा विकेट कम मिले हैं, हम लोगों ने देखा है पिछले तीन चार मैचेस में। तो ये थोड़ा सा नोट करके चलो, फर्स्ट मैच इस पिच पे तो देखने लायक बनेगा किस तरीके से पिच रहेगी, तो safe safe option Jenny Gunn ही रहेगी, बट हो सकता है फाइनल टीम में मैं कैटी लेविक को ले लूँ, ये नोट करके चलोगे। इस पॉइंट पे मैं जेनी गन को ले रहा हूँ और गाइस कुछ इस तरीके से बनेगी मेरी टीम, बट हाँ कैटी लेविक का नोट करके चलोगे। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो Amelia Kerr, Beth Mooney solid option है, ठीक है। और इनके अलावा जेमा रॉड्रिगस, लॉरा वॉलवर्ड भी बहुत अच्छे ऑप्शन है, ठीक है। बाकी आप आपको यहाँ पे अलिसा हेली मिल जाती है या फिर डेविडसन मिल जाती है, बैटिंग प्लस बॉलिंग आपको दोनों देगी। कैप्टन से अमेलिया केर को ही दूंगा मैं, बिकॉज सेफ है, वो पूरे चार ओवर बॉलिंग देगी, वन डाउन बैटिंग देगी। वीसी के लिए बेथ मुनी कंसिस्टेंट बैटर या फिर जेमा रॉड्रिगस जिनका फॉर्म अच्छा, आप इनको भी कर सकते हो। मैंने अभी के लिए बेथ मुनी को ही किया है just due to his recent form और इस कंसिस्टेंसी, ठीक है, हर फॉर्म और हर कंसिस्टेंसी एक्चुअली, ठीक है। तो देख लो आप अपने चेंजेस कर सकते हो। अगेन फाइनल टीम बहुत मैटर करेगी, जेनी गन के जगह पे हम लोग चेंज कर सकते हैं, आप चाहो तो चार्ली डीन के जगह पे भी चेंज कर सकते हो। फाइनल टीम आपको Telegram Channel पे मिलेगी, तो Telegram Channel पे आ जाओ, बिल्कुल भी Telegram Channel को मिस मत करना, बिकॉज इस मैच के अलावा हम लोग बाकी मैचेस भी तो कवर करने ही वाले हैं ना, तो फिर आ जाओ, जल्दी से आ जाओ। Telegram Channel की लिंक आपको कमेंट सेक्शन में, ठीक है, माफ़ करना, कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट में एक्चुअली मिल जाएगी। और वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कर दो, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना। Thank you so much guys for watching.